Hello everyone, welcome to lecture number 39 of CCNP course module. दोस्तों लास्ट लेक्चर के अंदर हमने OSPF का ओवरव्यू लिया था कि OSPF protocol कैसे काम करता है, OSPF में कितनी एडी वैल्यू है, क्या उसके टाइमर्स हैं, मतलब सारा थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट हमने डन कर लिया था। आज के लेक्चर के अंदर हम GNS3 के ऊपर OSPF का डिजाइन बनाएंगे, उसकी आईपी एड्रेसिंग करेंगे और उसके अंदर OSPF को इंप्लीमेंट कैसे करना है वो देखेंगे। Welcome to A2IT Online. My name is Rajiv Kumar. If you have not subscribe our channel yet, please subscribe our channel. अगर आप कोई भी टेक्निकल अपडेट्स सबसे पहले चाहते हैं तो बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलते हैं अपने OSPF design की तरफ। मैं स्टार्ट करता हूं GNS3। इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो दोस्तों ये है मेरा GNS3। GNS3 के अंदर मैं यहां से राउटर सिलेक्ट कर लेता हूं और मैं एक बेसिक डिजाइन यहां पे बना लेता हूं तीन राउटर्स लेके। तीन राउटर्स के अंदर मैं यहां पे अपनी स्ट्रेट केबल का ही यूज कर लेता हूं, क्योंकि सिस्को पैकेट ट्रेसर के अंदर तो यहाँ पे शो होती है क्रॉस केबल, और यूट्यूब के ऊपर स्टूडेंट्स ने कमेंट भी किए थे कि सर इसमें क्रॉस केबल क्यों नहीं है, तो मैं बताना चाहता हूं स्ट्रेट और क्रॉस केबल का कॉन्सेप्ट आपको एसोसिएट लेवल में समझा दिया जाता है और सिस्को पैकेट ट्रेसर के अंदर होता है। इसलिए जीएनएस के अंदर उनको ये पता है कि ये बंदा प्रोफेशनल पढ़ रहा है, ठीक है, तो प्रोफेशनल लोगों को पता है कि स्ट्रेट लगेगी या क्रॉस लगेगी, तो इन्होंने विजुअलाइजेशन देने के लिए एक ही केबल का यूज किया है। तो यहां पे मैं इसको ऑन कर देता हूं। अभी हमने OSPF का ओवरव्यू बेसिक करना है और प्रैक्टिकली इसको इंप्लीमेंट करना है। तो आइए यहां पे हम नेटवर्क दे देते हैं। तो यहां पे मैंने 192 का नेटवर्क दे दिया, <coughs> सॉरी यहां मैंने 172 का दे दिया। दो लूप बैक लगा देते हैं, एक लूप बैक लगा देते हैं इधर 2.2.2.2/30 और एक लूप बैक लगा देते हैं इधर 4.4.4.4/30। तो इसको भी दे देते हैं हम ऐसे। तो अब हम इसके ऊपर आईपी एड्रेसिंग करने जाएंगे। सॉरी, आईपी एड्रेस 192.168.1.1 255 255 255 252 दे देते हैं यहाँ पे। Interface loop back 1 IP address 2.2.2.2 exit.
R three, तो यहाँ पे मैंने दे दिया है interface F A zero by zero, I P address one ninety two dot one six eight dot one dot two. तो यहाँ पे मैंने दे दिया 172 का नेटवर्क। और इसी तरह हम चलते हैं अपने लास्ट वाले राउटर के ऊपर, F A zero by zero के ऊपर। और सॉरी, यहाँ पे मेरे से ज़ीरो ज़्यादा डल गई थी, तो ये मेरा डन हो चुका है। नो शट मैंने लगा दिया है इसके ऊपर। अब लूप बैक के अंदर मैं यहाँ पे 4.4.4.4 दे देता हूँ। मेरे सारे राउटर्स के ऊपर आईपी एड्रेसिंग की कोडिंग हो चुकी है। अब मैं ओपन करने जा रहा हूं अपने राउटर अगेन, और यहां पे हम शो आईपी रूट लगाएंगे और अपने डायरेक्ट नेटवर्क देखेंगे। तो ये मेरा डायरेक्ट नेटवर्क है दो का और 192 का। तो मैं कमांड लगाने जा रहा हूं OSPF सिंटेक्स की, राउटर OSPF, यहाँ पे प्रोसेस आईडी लगानी है हमने, नेटवर्क 2.2.2.2 और वाइल्ड कार्ड 000। आपको बताया है मैंने कि EIGRP और OSPF में आप वाइल्ड कार्ड लगाते हैं, OSPF by default classless है, इसमें तो लगेगा ही लगेगा। तो अभी मैं इसके एरिया जीरो मतलब बैकबोन एरिया के ऊपर ही डिजाइन बनाऊंगा। तो मैंने दोनों नेटवर्क डाल दिए और इसमें कोई भी नो ऑटो समरी करने की जरूरत नहीं है। आर थ्री की साइड चलते हैं, शो आईपी रूट लगाते हैं, इसमें भी दो डायरेक्ट नेटवर्क हैं, राउटर OSPF 1 और नेटवर्क लगाया मैंने 172.16.0.0 का, area number 0, network 192.168.1.0, area 0। तो उसके बाद चलते हैं आर फोर की तरफ, इसमें भी हम शो आईपी रूट लगाएंगे और उसके बाद कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जाके router OSPF 1 network area 0 network 172.16.0.0 और इसके साथ लगा दिया Area 0। तो मैंने सारे राउटर की यहाँ पे राउटिंग कर दी है। अब हम दोबारा एक बार राउटर्स को ऑन करके देख लेते हैं, शो आईपी रूट दोबारा लगा के कि जो कोडिंग हुई है यहाँ पे वो सही हुई है या नहीं। तो शो आईपी रूट अगर मैं लगाऊंगा तो यहाँ पे मुझे ओ के साथ रूट दिखाई देंगे। ओ के साथ रूट का मतलब है कि OSPF मेरा इंप्लीमेंट हो गया है। 110 इसकी एडी है, 21 इसकी कॉस्ट है और वाया ये आ रहा है। अगर आप यहाँ से पिंग करने की कोशिश करेंगे 2.2.2 तक, तो यहाँ पे R4 तक ये पिंग हो जाएगा। तो ये था दोस्तों हमारा basic OSPF configuration. Next lecture के अंदर हम करेंगे मल्टी एरिया OSPF configuration, जिसमें हम ऑफ बैकबोन और बैकबोन एरिया का कॉन्सेप्ट भी करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you so much. इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।